हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम mixture and alligation के basics के बारे में बात करेंगे। आइए वीडियो शुरू करते हैं।
एक मिश्र धातु एलॉय है, उसमें 12% आयरन है, ठीक है। 54 किलोग्राम आयरन के लिए कितनी मिश्र धातु होनी चाहिए, ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा है। मतलब ये अपना मैं आयरन लिख दूं, ये अपना 12% है, तो ये टोटल कितना होना चाहिए, ठीक है। ये तो पूरा 100% होगा, ये पूरा 100% है और ये 12% है, लेकिन इसमें पूछा गया है 12 पर, मतलब कंडीशन दी हुई है 12% की वैल्यू है अपनी 54 केजी, तो ये पूरा ऑल ओवर कितना होगा। इसे निकालने के दो तरीके हैं। पहला तरीका बताता हूं मैं। देखिए 12% की फ्रैक्शन होती है अपनी 25, यहाँ थ्री, थ्री अपॉइंट ट्वेंटी फाइव, जिसमें से 3 यूनिट अपना आयरन होगा और टोटल 25 यूनिट अपना मिक्सचर होगा, ठीक है। ये टोटल 25 अपना मिक्सचर है, मतलब एलॉय है, ठीक, जिसमें से 3 यूनिट की अपने को वैल्यू दी रखी है, मतलब उसमें कंडीशन दी है 54 केजी बस होना चाहिए। ये 3 यूनिट अपना 54 केजी के बराबर होगा, तो 3 यूनिट 54 केजी के यदि बराबर होगा तो एक यूनिट अपना हो जाएगा 18 केजी, है ना। और टोटल 25 यूनिट है तो 25 केजी के 25 यूनिट कितना हो जाएगा, 25 इंटू एटीन कर दूंगा मैं यहाँ, तो आ जाएगा अपना 450 केजी। मतलब ये जो अपना टोटल ऑल ओवर मिक्सचर है आयरन के साथ, जो पूरा एलॉय है वो 450 केजी है और यही अपना आंसर होगा। यदि आपसे पूछता कि आयरन को हटा के सिर्फ जो ये वाला पार्ट है वो कितना है, तो 450 में से मैं उसे माइनस कर देता, 450 माइनस 54 में आयरन हटा देता, तो आंसर आ जाता अपना 396। ये अपना 396 है और ये अपना 54 है, ठीक है दोस्तों। इसे निकालने का एक और तरीका मैं आपको यहां बताता हूं। ये आंसर अपना हालांकि ये है, ये तो मैं आपको सिर्फ कंडीशन के हिसाब से मतलब अभी बताया हूं, यदि आपसे ये पूछता तो आप ये, ये आंसर होता, लेकिन ये अभी आपसे ऑल ओवर पूछा है तो ऑल ओवर ये आंसर, ये यहाँ लिख देता हूं आंसर, ठीक है, ये है। इसे, इसे निकालने का एक और तरीका, अब देखिए 12% की वैल्यू दी रखी है 54 केजी, ठीक, और ये पूरा का पूरा तो 100% हुआ, मतलब ये पूरा का पूरा ये 100% हुआ, तो 12% है अपना यदि 54 केजी तो 100% कितना हो जाएगा 450। ये भी अपना आंसर हो गया, ठीक है। आप ऐसे भी निकाल सकते हैं, ऐसे भी निकाल सकते हैं। ये मैंने कैसे निकाला, ये मैंने परसेंटेज के अपनी वीडियो में समझाया हुआ है, तो आप वहां जाकर देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। अगला क्वेश्चन मैं आपको बताता हूं।
एक मिश्रण में या मिक्सचर में दूध और वाटर का Ratio जो है थ्री Ratio टू है। यदि दूध जल से दो लीटर अधिक है तो मिश्रण में दूध कितना है? ठीक है, देखिए ये हो गया मिल्क और ये हो गया Ratio में वाटर, ये एम डब्ल्यू, ठीक, थ्री Ratio टू है। अब क्वेश्चन कह रहा है कि ये जो दूध है मिल्क से दो लीटर ज्यादा है। यहां से अपन को देखने में समझ में आ रहा है कि एक यूनिट ये से ज्यादा है, है ना, मिल्क वाटर से एक यूनिट ज्यादा है और एक यूनिट अपना दो लीटर के बराबर है। ये अपन को देख के समझ में आ गया, ठीक है, ये एक लिखा हुआ है, देखिए थ्री Ratio टू है ना, ये से एक यूनिट ज्यादा है और क्वेश्चन में ही दिया रखा है कि दो लीटर ज्यादा है, तो यहां से अपन पहचान लिए एक यूनिट और दो लीटर क्वेश्चन में, तो दोनों को जोड़ दिया, मतलब एक यूनिट दो लीटर के बराबर है। एक यूनिट ज्यादा होने से दो लीटर ज्यादा हो रहा है इसलिए, ठीक है। टोटल मिल्क अपना तीन यूनिट है, तो अपन को मिल्क निकालना हुआ तो दो यूनिट, मतलब ये इसे ऐसे लिखेंगे, टोटल तीन यूनिट है, तीन यूनिट और एक यूनिट की वैल्यू है दो, दो लीटर, है ना, तो अपना टोटल आ जाएगा, ये मिल्क हुआ सिक्स लीटर और वाटर निकालना हुआ तो एक यूनिट की वैल्यू है दो लीटर, वाटर है अपना दो यूनिट, तो टू मल्टीप्लाई टू ये अपना हो गया फोर लीटर। और ऑल ओवर अपना दूध और वाटर का जो मिक्सचर है वो दस लीटर का हो गया। ये दोस्तों basics हैं, ये आपको आने वाले क्वेश्चनों में बहुत हेल्प करेंगे, इसे आप लास्ट तक देखिए। इसे देखिए दोस्तों, जैसे कि अपने पास ये कॉन्सेप्ट है, ये अपने पास एक कंटेनर है जिसमें सौ रुपए मान लीजिए प्रति लीटर वाला एक लीटर मिल्क डला हुआ है, एक लीटर मिल्क है, ठीक है, मिल्क है, ये मिल्क लिखा हुआ है। अब मेरे को पच्चीस परसेंट प्रॉफिट चाहिए, पच्चीस परसेंट प्रॉफिट के लिए मैं क्या क्या कर सकता हूं इसके लिए। पहला तो मैं ये कर सकता हूं, ये सौ रुपये प्रति लीटर का यदि मिल्क है तो मैं इसे एक सौ पच्चीस रुपये प्रति लीटर में बेचूं, है ना, या तो ये कर सकता हूं, तब मेरे को पच्चीस परसेंट प्रॉफिट हो जाएगा। या तो मैं इस सौ लीटर मिल्क में, ए, एक लीटर मिल्क में कुछ हिस्सा पानी का मिला दूं, है ना, और उसे सौ रुपये लीटर में ही बेचूं। यदि क्वेश्चन अपन को दिया रहे कि सौ लीटर, सौ रुपये प्रति लीटर में ही बेचना है और अपने को पच्चीस परसेंट प्रॉफिट भी हो, तो मेरे को इसमें पानी मिलाना ही पड़ेगा। मतलब कुछ कुछ हिस्सा, जैसे मान लीजिए अब मैं इसका Ratio यदि ऐसे लिखता तो कुछ हिस्सा, अ, मिल्क का होता और कुछ हिस्सा वाटर का होता। मान लीजिए ये है नहीं एग्जैक्ट एट हंड्रेड, लेकिन मैं बताने के लिए बता रहा हूँ कि एट हंड्रेड एम एल अपना मिल्क होता और दो हंड्रेड एम एल अपना वाटर होता तो अपने को 25 परसेंट प्रॉफिट हो जाता और इसका Ratio में निकालता तो ऐसे हो जाता, ये फोर Ratio वन। ठीक है दोस्तों, मतलब कुल मिला के कहने का मतलब ये है कि मिलाते हैं जो अपन पानी, उसका मूल्य नहीं होता, मतलब पानी जितना भी मिलाया जाए उसका कॉस्ट बिल्कुल भी नहीं होता, वो एकदम फ्री होता है, पानी एकदम फ्री, ये वाटर फ्री होता है। ठीक है, अब ये निकालेंगे कैसे ये मैं आपको बताता हूं। पहले तो आप Ratio and proportion वाली वीडियो जरूर देखें, मैंने वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी है। अब ये वाला एक कॉन्सेप्ट और समझते हैं। जैसे कि मान लीजिए कोई एक अपने पास मिक्सचर है या मतलब कुछ भी है, मान लीजिए मिल्क ही है, उसका रेट है ए। रेट मतलब मैं प्राइस के लिए ही यहाँ रेट, मतलब उसका रेट होगा मतलब पचास रुपये लीटर या बीस रुपये लीटर, जो कुछ भी हो। ठीक है, और दूसरा अपने पास है कोई और वाटर है, उसका भी रेट बी है। ये रेट ए मिल्क का है, ये बी का है। ठीक है, अपने को इस रेट में इसे कन्वर्ट करना है, ये मतलब सी रेट बनाना है, ये ये अलग है, ये अलग है, ये अलग है। ठीक है, तो मैं कैसे बनाऊंगा, मैं इन दोनों का डिफरेंस लूंगा और यहां लिख दूंगा। ये डिफरेंस, ये माइनस का साइन नहीं है, ये डिफरेंस है, ये डिफरेंस है। ठीक है, इसे आप माइनस मत समझिएगा, मैं डिफरेंस, और यहाँ बी और सी का डिफरेंस ले लूंगा, ये बी सी का डिफरेंस, और जो इन दोनों का Ratio होगा वो मेरा आंसर होगा। मतलब मैं इस Ratio में जो यहाँ आएगा वो जो इस Ratio में ए को मिलाऊंगा और इस Ratio में मैं बी को मिलाऊंगा, तो अपना ये वाला आ जाएगा, मतलब इसका तैयार हो जाएगा। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ बताता हूँ, देखिए जैसे कि मान लीजिए ये मिल्क है और वाटर है। मिल्क का प्राइस मैं पचास रुपये ले लिया और वाटर तो अपना ज़ीरो ही होता है, मैंने आपको अभी बताया। अब मेरे को थर्टी टू रुपीज़ में इसे कन्वर्ट करना है। ठीक है, ये जो थर्टी टू है ना, अपन को क्वेश्चन में यही फाइंड आउट करना पड़ता है, बाकी चीजें तो क्वेश्चन में दी ही होती हैं, मतलब ये और ये क्वेश्चन में दिया रहेगा, अपने को सिर्फ यही निकालना होता है और इसे ऐसे रख देना होता है बस। अब इन दोनों का डिफरेंस कितना होगा, यहाँ 18 हो जाएगा और 32 माइनस जीरो अपना कितना होगा 32। अब इसका Ratio कितना आ जाएगा अपना 16 Ratio नाइन। ये अपना मिल्क और वाटर का Ratio हो गया। और यदि वाटर और मिल्क का पूछता तो वाटर Ratio मिल्क लिख के मैं यहाँ नाइन Ratio सिक्सटीन कर देता। ठीक है, मैं इसी के टाइप का एक क्वेश्चन बताता हूं, आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। पच्चीस रुपए लीटर वाला केमिकल किस Ratio में पानी के साथ मिलाया जाए कि बीस रुपए प्रति लीटर बेचने पर 25% का प्रॉफिट हो। ठीक है, यहां मैं ये चीज तो लिख ही देता हूं कि बीस रुपए बेचने पर, ये बेचने पर 25% का प्रॉफिट हो रहा है, है ना, 25% प्रॉफिट हो रहा है। ठीक है, ये हो गया क्लियर। अब देखिए पच्चीस रुपए प्रति लीटर में ये एक लीटर अपने पास अप, अपन ने खरीदा, ठीक है। अब मैं इसे बीस रुपए प्रति लीटर में बेचने पर 25% का प्रॉफिट भी होना चाहिए। तो यदि मैं बीस रुपए में एक लीटर बेच दूंगा तब तो मेरे को लॉस ही हो जाएगा, ठीक है। तो मेरे को इसमें कुछ हिस्सा तो यहाँ वाटर का होना चाहिए और कुछ मिल्क का होना चाहिए। अब ये कितना होना चाहिए ये अपन को निकालना है, है ना, क्वेश्चन में यही पूछा हुआ है। तो मैं कितना कितना रख दूं इसे निकालने के लिए मैं, देखिए आप, क्वेश्चन कह रहा है इसमें पानी मिलाओ और एक लीटर बनाओ और इतना ही मिलाओ कि सिर्फ 25% प्रॉफिट हो, है ना। अब अपने को ये बीस रुपए में बेचना है, मतलब जो बीस रुपए है अपना सेलिंग प्राइस है, और ये कितना हुआ सेलिंग प्राइस, मतलब 125%। 125% क्यों? क्योंकि मेरे को बीस रुपए में बेचने पर 25% का प्रॉफिट हो रहा है, है ना, बीस रुपए में बेचने पर। तो ये 125% हुआ। अपने को कॉस्ट प्राइस निकालना है, मतलब ये तो इससे कम ही होगा कॉस्ट प्राइस, तभी ना मेरे को बीस रुपए में बेचने पर 25% प्रॉफिट होगा। देखिए ऐसे निकालेंगे, यहां बताता हूं। 125% की वैल्यू है 20, तो 100% की कितनी हो जाएगी, इसे सॉल्व करेंगे 25, 5 और यहाँ 4 और यहाँ 4, 16। मतलब 16 रुपए यदि कॉस्ट प्राइस होगा तो 20 रुपए में बेचने पर मुझे हंड्रेड, अ, 25% का प्रॉफिट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखिए यहां तक ये जो मैंने आपको बताया था जस्ट इसके पहले अपने को ये फाइंड आउट करना पड़ता है, तो ये मैंने फाइंड आउट यहां कर लिया। ठीक है, अब देखिए इसे जस्ट मैं वैसे ही पुट कर दूंगा। यहां पर, यहां की जगह क्या आएगा, मेरा मिल्क है पच्चीस रुपए लीटर वाला और मेरे को उसमें जीरो रुपए लीटर वाला पानी मिलाना है और सोलह रुपए में बेचना है। ठीक है, मतलब सोलह रुपए कॉस्ट प्राइस होना चाहिए, तभी मेरे को बीस रुपए बेचने पर पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट होगा। बस इसे सॉल्व कर लीजिए, आंसर आ जाएगा अपना ट्वेंटी फाइव माइनस सिक्सटीन, यहाँ लिखूंगा, यहाँ लिखूंगा सिक्सटीन माइनस जीरो और ये अपना आ जाएगा सिक्सटीन Ratio नाइन। ये अपना दोस्तों आंसर होगा। मतलब मिल्क का मिल्क सिक्सटीन यूनिट होगा और वाटर अपना नाइन यूनिट होगा, तो अपने को ट्वेंटी फाइव परसेंट का प्रॉफिट हो जाएगा। ठीक है, यदि मैं इसे क्वांटिटी पूरी पूरी बताऊं कि ये कितने सिक्सटीन यूनिट कितना एमएल होगा, नाइन यूनिट कितना एमएल होगा, तो देखिए इन दोनों को प्लस करेंगे तो कितना आ जाएगा अपना, इसे मैं यहां बता देता हूं। ये हो गया टोटल ट्वेंटी फाइव यूनिट और ट्वेंटी फाइव यूनिट यानी कि वन थाउजेंड एम एल, है ना। एक यूनिट अपना कितना हो जाएगा फोर्टी एम एल। फोर्टी से सिक्सटीन का मल्टीप्लाई करूंगा तो दूध आ जाएगा अपना, मतलब मिल्क आ जाएगा। फोर्टीन मल्टीप्लाई सिक्सटीन Ratio नाइन से मैं फोर्टी का मल्टीप्लाई कर दूंगा तो ये अपना वाटर आ जाएगा। ये है अपना मिल्क, ये है अपना वाटर। ये तो खैर पूछा नहीं गया है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दिया समझाने के लिए।
ठीक है दोस्तों, तो कैसा लगा ये वीडियो? आने वाली वीडियो में मैं आपको सारे क्वेश्चन बताऊंगा इसी टॉपिक के। ये हुए, ये हो गए कुछ बेसिक्स। दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.